Hi friends, thanks for stopping by. This is Vineet Mani right here and you are watching ONS Study Circle. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं accounting interview questions and answers के बारे में। 30 क्वेश्चंस हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे, वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल ONS STUDY CIRCLE को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो आइए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो में। पहला क्वेश्चन है friends, what is accounting? Accounting क्या है? अगर हम बात करें अकाउंटिंग की तो ये लैंग्वेज ऑफ द बिजनेस होता है, हम कह सकते हैं। अकाउंटिंग में क्या होता है, जो भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हैं, ध्यान से सुनिए वर्ड को, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड किया जाता है, क्लासीफाई किया जाता है, समराइज किया जाता है और उससे फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन बनाई जाती है जो बिजनेस को प्रेजेंट करती है। तो ये बिजनेस की लैंग्वेज होती है। और जो वर्ड था फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, उसका मतलब ये है अकाउंटिंग में सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ ऐसी ट्रांजैक्शंस जिनका मॉनेटरी इम्पैक्ट है, मतलब जिनको मनी में मेजर किया जा सकता है, पैसों में मेजर किया जा सकता है, उन्हीं को रिकॉर्ड किया जाता है। मान लीजिए कोई ह्यूमन बिहेवियर है, अच्छा बिहेवियर है, किसी का बिहेवियर अच्छा नहीं है, उन चीज़ों को अकाउंटिंग में रिकॉर्ड नहीं किया जाता। सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ वैसी ट्रांजैक्शंस जिनको हम मनी में मेजर कर सकते हैं उसी को अकाउंटिंग में रिकॉर्ड किया जाता है। ये बिजनेस की लैंग्वेज होती है, हम कह सकते हैं। बढ़ते हैं फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है what are assets and liabilities. देखिए एसेट्स होता है बिजनेस के पास जो रिसोर्सेज हैं जिनकी वैल्यू है, इकोनॉमिक वैल्यू है हम कह सकते हैं, और जो बिजनेस के पास है, बिजनेस का उस पर कंट्रोल है और बिजनेस उसको यूज़ कर रही है जनरेट करने के लिए अपनी इनकम को, मतलब बिजनेस का उसके ऊपर पोजीशन है, बिजनेस के कंट्रोल में वो चीज़ें हैं जिनकी इकोनॉमिक वैल्यू है और उसको बिजनेस यूज़ कर रही है, बिजनेस में काम ले रही है प्रॉफिट के लिए। तो ये हमारी एसेट्स होती है। लायबिलिटीज़ वही होती है ओब्लिगेशन जो बिजनेस को पे करनी है। फॉर एग्जांपल एक कंपनी ने क्रेडिट में 2 लाख रुपए के सामान गुड्स को परचेस किया, अब उसको 2 लाख रुपए के अकाउंट्स पेबल बन गए, उसके ऊपर 2 लाख रुपए उसे पे करने पड़ेंगे। तो ये लायबिलिटी होती है which is accounts payable in this case. बात करते हैं फ्रेंड्स आगे वीडियो में। What is the difference between salary and wages and wages and salary. देखिए यहाँ पे काफ़ी बार कैंडिडेट कंफ्यूज होते हैं, काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अब देखिए सैलरी एंड वेजेस में सैलरी पहले आ रहा है, वहीं वेजेस एंड सैलरी में वेजेस पहले आ रहा है। यहाँ से हमें पता चलता है प्रोपोर्शन कि सैलरी एंड वेजेस में मान लीजिए 80 लोगों को सैलरी मिल रही है और 20 लोगों को वेजेस मिल रहे हैं, 100 टोटल लोग हैं। वहीं वेजेस एंड सैलरी में 80 लोगों को वेजेस मिल रहे हैं और 20 लोगों को सैलरी मिल रही है। मतलब पता चला हमें कि पोर्शन जो है सैलरी एंड वेजेस में सैलरी का ज़्यादा है, वहीं वेजेस एंड सैलरी में वेजेस का ज़्यादा है। अब जो सैलरी एंड वेजेस है ये होता है हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आता है। क्यों? क्योंकि ये फैक्ट्री का खर्चा नहीं है, यहाँ पे सैलरी ज़्यादा दी जा रही है फॉर एग्जांपल ऑफिस में। वहीं जो वेजेस एंड सैलरी है ये हमारा ट्रेडिंग अकाउंट में आएगा। क्यों आएगा उस पर हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन में। वेजेस एंड सैलरी इसलिए आता है क्यों? क्योंकि फैक्ट्री का खर्चा है।
अगला क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है friends, why wages and salary shown in trading account and salary and wages shown in profit and loss account. अब देखिए, जैसे हमने बात करी वेजेस एंड सैलरी में वेजेस का पोर्शन ज़्यादा है, 80% लोगों को वेजेस मिल रहा है, तो ये फैक्ट्री का खर्चा होता है क्योंकि फैक्ट्री में यूजुअली वेजेस दिए जाते हैं, सैलरीज के परसेंट काफ़ी कम होते हैं। फॉर एग्जांपल 80 लोगों को वेजेस दिए जा रहे हैं और 20 लोगों को सैलरी दी जा रही है, तो ये फैक्ट्री का खर्चा है, ये ट्रेडिंग अकाउंट में आ जाएगा। वहीं अगर हम दूसरे हाथ पे देखें सैलरी एंड वेजेस, मान लीजिए ऑफिस की अगर हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पे सैलरी मिल रही है सभी लोगों को, कुछ ही लोग हैं, बहुत कम 10% मान लीजिए उनको वेजेस मिल रहे हैं, कोई ऑफिस बॉय है, इस तरीके का कोई पर्सन है, तो ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आएगा। ये रीजन होता है salary and wages and wages and salary में। बढ़ते हैं फ्रेंड्स वीडियो में आगे। What is journal entry? Journal entry क्या है? देखिए, अकाउंटिंग में जब भी कोई फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होती है उसको रिकॉर्ड किया जाता है। अब उसको रिकॉर्ड करने के लिए जनरल एंट्री पास की जाती है। अगर हम कहें जो एंट्री पास की जाती है उसे ही हम कहते हैं जनरल एंट्री। कोई भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन होनी चाहिए जिसको मनी में मेजर कर सकते हैं, उसकी जो एंट्री पास की जाती है उसको रिकॉर्ड करने के लिए अगर हम सिंपल वर्ड में बात करें उसे ही जनरल एंट्री कहा जाता है। बात करते हैं फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है what is compound journal entry. देखिए इसको ध्यान से सुनिए, इसमें एक वर्ड जुड़ गया कंपाउंड जिसका नाम है, बाकी सब सेम है। What is journal entry, what is compound journal entry. Compound journal entry में क्या होता है, एक डेबिट जो है डेबिट एक से ज्यादा हो सकते हैं या क्रेडिट एक से ज्यादा हो सकते हैं, दोनों ही चीजें एक से ज्यादा हो सकती हैं। फॉर एग्जाम्पल एक जनरल एंट्री का एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए एक कंपनी ने गुड्स परचेस करे क्रेडिट में 2 लाख रुपए की, तो यहाँ पे सिंपल आ जाएगा accounts payable account debit to purchase account दो दो लाख रुपए यहाँ पे आ जाएगा। अब हम बात करते हैं कंपाउंड जनरल एंट्री की। अब फ्रेंड्स कंपाउंड जनरल एंट्री में एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए एक पर्सन है एक्स वाई जेड जिनका नाम है, अब उन्होंने कुछ सेल्स करी, उनसे उसको 2 लाख रुपए मिले और कुछ उनको रेंट मिला जिनसे उनको 20,000 रुपए मिले। तो यहाँ पे होगा कैश अकाउंट डेबिट 2,20,000 से टू सेल्स 2 लाख टू रेंट 20,000। तो ऐसे हमने देखा कि कैश अकाउंट डेबिट साइड आया 2,20,000 से टू सेल्स 2 लाख टू रेंट 20,000। तो यहाँ पे हमने देखा कि 2 क्रेडिट हुए, तो ये कंपाउंड जनरल एंट्री का एक एग्जाम्पल है। बात करते हैं फ्रेंड्स वीडियो में आगे। What is premises? देखिए जो कंपनी होती है उसका ऑफिस स्पेस है, कुछ वेयर हाउस है, बिल्डिंग है, तो ये जो सारी फिक्स्ड एसेट्स होती हैं इस तरीके की जो कंपनी की प्रॉपर्टी हम कह सकते हैं उसको प्रीमाइसिस भी बोला जाता है। काफी बार ये पूछा जाता है, इस टर्म से आपको फेमिलियर होना चाहिए कि प्रीमाइसिस क्या है। तो हमने बात कर ली प्रीमाइसिस के ऊपर। बढ़ते हैं फ्रेंड्स वीडियो में। अगला क्वेश्चन है when business purchase goods why purchase account is debited instead of goods account. ये क्वेश्चन काफी बार पूछा जा रहा है इंटरव्यू में।
कि जब बिजनेस गुड्स को परचेज करता है तो परचेज अकाउंट को डेबिट साइड रखता है। मान लीजिए एक बिजनेस ने गुड्स परचेज करे दो लाख रुपए के कैश में, तो वो एंट्री करेगा purchase account debit to cash account दो दो लाख रुपए से। वो क्यों गुड्स अकाउंट डेबिट साइड नहीं रखता, इस पर बात करते हैं। क्वेश्चन यही है कि गुड्स अकाउंट को डेबिट साइड क्यों नहीं रखा जाता, परचेज अकाउंट को डेबिट साइड क्यों रखा जाता है। अब देखिए, बिजनेस ने जो गुड्स खरीदे हैं वो यूज के लिए नहीं खरीदे, वो उसको चेंज करेगा, उसको ट्रांसफॉर्म करेगा और आगे सेल कर देगा। इस वजह से उसने गुड्स को परचेज किए हैं। तो चीजें कॉम्प्लेक्स ना हो, वो सीधा परचेज अकाउंट को डेबिट साइड रखता है, जब वो सेल कर देगा तो सेल्स अकाउंट को डेबिट साइड रखेगा। इसलिए गुड्स अकाउंट डेबिट साइड नहीं आ रहा क्योंकि वो कंजप्शन के लिए नहीं है, वो उसकी वैल्यू को चेंज करके ट्रांसफॉर्म करके उस गुड्स से फिनिश्ड गुड्स बना के उसको सेल करने के लिए है, इसलिए परचेज अकाउंट को डेबिट साइड रखा जाता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, काफी बार ये पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ वीडियो में आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है friends, what is error of omission. अब मान लीजिए एक ट्रांजेक्शन हुई, गुड्स खरीदे गए पचास हजार के, एंट्री होनी थी purchase account debit to cash account, cash में गुड्स खरीदे गए। अब अकाउंटेंट उस एंट्री को करना भूल गया, तो ये है एरर ऑफ ओमिशन। अगला है what is error of commission. अब देखिए फ्रेंड्स, मान लीजिए कंपनी ने अकाउंट रिसीवेबल रिसीव करने थे दो लाख रुपए के। अब अकाउंट रिसीवेबल दो लाख रुपए के रिसीव हो गए, ये करेक्ट एंट्री कर दी गई, लेकिन जो सब्सिडरी अकाउंट है, मान लीजिए कस्टमर एक्स वाई जेड से लिए थे अकाउंट रिसीवेबल, लेकिन कस्टमर बी एक अलग कस्टमर है, उसके वहां पे एंट्री कर दी गई कि हमें इससे रिसीव हुए, मतलब एंट्री सही हुई, लेकिन जो सब्सिडरी अकाउंट है जिस कस्टमर से मिले थे अकाउंट रिसीवेबल उसके अकाउंट में एंट्री पास नहीं हुई, दूसरे कस्टमर के अकाउंट में एंट्री पास होगी। तो ऐसी एरर जो होती है उसे हम कहते हैं एरर ऑफ कमीशन। अगला क्वेश्चन है friends, what is error of principle. ये जो तीनों एरर हैं काफी बार पूछी जाती है, इस पर आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। एरर ऑफ प्रिंसिपल का मतलब यह है कि एंट्री जो है पूरा अकाउंट ही गलत है, गलत अकाउंट में एंट्री पोस्ट कर दी गई। मान लीजिए एक कंपनी ने गुड्स परचेज नहीं करे, सेल करे हैं क्रेडिट में। अब एंट्री आनी चाहिए थी accounts receivable account debit to sales account, company ने गलत एंट्री जो है वो पोस्ट कर दी, accounts payable account debit to purchase account. तो इस तरह अगर एंट्री है कि गलत अकाउंट को डेबिट क्रेडिट कर दिया जाता है तो वो एरर ऑफ प्रिंसिपल होती है। अगला क्वेश्चन है friends, what is the difference between gross profit and net profit. देखिए ग्रॉस प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो ये हमें ट्रेडिंग अकाउंट से मिलता है, वही नेट प्रॉफिट हमें प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से मिलता है। ग्रॉस प्रॉफिट में हम क्या करते हैं, सेल्स से फैक्ट्री के जो खर्चे हैं उनको हटा दें तो हमें ग्रॉस प्रॉफिट मिलता है।
ध्यान से सुनिए, सेल से फैक्ट्री के खर्चे हटा दें तो ग्रॉस प्रॉफिट मिलता है। वहीं ग्रॉस प्रॉफिट में से बाकी खर्चे भी हटा दिए जाएं तो हमें नेट प्रॉफिट मिल जाता है। अब बात करते हैं ये देखा क्यों जाता है gross profit and net profit, सीधा ही सारे खर्चे हटा के नेट प्रॉफिट क्यों नहीं निकाला जाता। अब हम बात करते हैं एक एग्जांपल की। मान लीजिए दो प्रोडक्ट है, दोनों का नेट प्रॉफिट सेम है पचास पचास रुपए, लेकिन एक प्रोडक्ट का जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो है सेवेंटी फाइव रुपीज, एक का है सिक्सटी रुपीज। अब यहां से हमें यह पता चलेगा कि जिस प्रोडक्ट का ग्रॉस प्रॉफिट है सेवेंटी फाइव रुपीज, इससे हमें पता चल रहा है कि आगे चल के जो नेट प्रॉफिट निकल रहा है पीएनएल अकाउंट में, वहां पे कुछ दिक्कत आ रही है। क्यों? क्योंकि वो ग्रॉस प्रॉफिट तो ज्यादा दे रहा है, हमें पता चल गया फैक्ट्री के खर्चे हटा के ग्रॉस प्रॉफिट ज्यादा है। अगर हम आगे उसकी जो मेंटेनेंस सही से कर सकें, उसकी अकाउंटिंग सही से कर सकें, उस पर डिसीजन मेकिंग सही से कर सकें, तो ज़्यादा प्रॉफिट हम ले सकते हैं। ये फायदा होता है ग्रॉस प्रॉफिट चेक करने का, क्योंकि फैक्ट्री के खर्चे फिक्स्ड है, फॉर एग्जांपल रेंट है वो फिक्स है। अब हमें पता चला कि ग्रॉस प्रॉफिट तो ज़्यादा है, लेकिन आगे कुछ दिक्कत है, इस वजह से नेट प्रॉफिट हमें कम आ रहा है। हम उस दिक्कत को अगर दूर कर दें तो जिस प्रोडक्ट में सेवेंटी फाइव रुपीज़ का ग्रॉस प्रॉफिट आ रहा था उससे हमें प्रॉफिट फिफ्टी की जगह ज़्यादा मिल सकता है। तो ये फायदा होता है ग्रॉस प्रॉफिट का, जो बिजनेस में काफ़ी बड़ा फायदा हो सकता है। बात करते हैं फ्रेंड्स वीडियो में आगे। अगला क्वेश्चन है व्हाट आर प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस। देखिए जब बिजनेस शुरू होता है, शुरू होने से पहले के जो एक्सपेंस होते हैं उसे हम प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस कहते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो बिजनेस का लोगो, अब बिजनेस लोगो बनवा रहा है, उसमें खर्चा हो रहा है, तो इस तरह शुरुआत होने से पहले भी जो एक्सपेंस हो रहा है बिजनेस की, तो उसे हम कहते हैं प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस। जैसे हमने यहाँ पे देखा बिजनेस का लोगो बन रहा है, उसमें पैसे जा रहे हैं, एक्सपेंस जा रहा है, तो वो प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस हमारा होता है। बात करते हैं फ्रेंड्स वीडियो में आगे। Why depreciation is not charge on land. अब ये क्वेश्चन भी काफी बार पूछा जाता है, काफी कैंडिडेट इसमें कंफ्यूज होते हैं कि लैंड पे डेप्रिसिएशन नहीं लगता ये पता है, लेकिन क्यों नहीं लगता ये वो नहीं बता पाते, और इंटरव्यूअर स्ट्रेस करता है कि आप ये बताएं कि क्यों नहीं लगता। अब लगता नहीं है ये पता होता है, लेकिन क्यों नहीं लगता ये नहीं पता। देखिए डेप्रिसिएशन लैंड पे इसलिए नहीं लगता क्यों, क्योंकि डेप्रिसिएशन निकालने के लिए हमें एक्सपेक्टेड लाइफ चाहिए किसी भी चीज की जिस पे हम डेप्रिसिएशन निकाल रहे हैं। तो फॉर एग्जाम्पल कोई मशीनरी है, उसकी हमें एक्सपेक्टेड लाइफ चाहिए कि दस साल चलेगी, तो हम उस पर डेप्रिसिएशन लगा सकते हैं। लेकिन लैंड के केस में हमें एक्सपेक्टेड लाइफ नहीं पता होती कि लैंड कितने टाइम तक चलेगी, ऐसे हम नहीं कह सकते, हमें नहीं पता होती। इसी वजह से लैंड पे डेप्रिसिएशन नहीं लगता। बात करते हैं फ्रेंड्स वीडियो में आगे।
What is accounting equation? Accounting equation क्या है? Accounting इक्वेशन हमारी होती है assets is equal to liabilities plus owners equity. यहाँ पे हमेशा ही काफी बार हम कहेंगे कैंडिडेट्स को डाउट आता है कि ओनर्स इक्विटी लायबिलिटीज में प्लस क्यों हो रही है। ये एक बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट होता है जो बिजनेस और बिजनेसमैन को अलग-अलग मानता है। तो बिजनेसमैन का जो पैसा लगाया हुआ है, बिजनेस की समझता है कि उसको कभी ना कभी लौटाना पड़ेगा बिजनेसमैन को, तो इसलिए जो ओनर्स इक्विटी है वो लायबिलिटीज में प्लस की जाती है ताकि पूरी टोटल लायबिलिटीज निकाली जा सके। तो Accounting इक्वेशन हुई assets is equal to liabilities plus owners equity. चलते हैं फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ। What is single entry and double entry book keeping? ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। डबल एंट्री बुक कीपिंग के बारे में काफी कैंडिडेट्स ने सुना होता है कि एक ट्रांजैक्शन के दो एस्पेक्ट होते हैं, दो जगह उसकी रिकॉर्डिंग की जाती है, लेकिन सिंगल एंट्री का क्या मतलब है, इस पर बात करते हैं। सिंगल एंट्री क्या होती है फ्रेंड्स? मान लीजिए एक कोई सेलर है, उसने दो लाख का सामान बेचा तो वो सीधा डाल देगा कि उसको कैश आया दो लाख रुपए का, ये सिंगल एंट्री है। वहीं डबल एंट्री में दो एस्पेक्ट होते हैं हर एक फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन के। फॉर एग्जाम्पल दो लाख का ही सामान बेचा तो वो डालेगा cash account debit to sales account, यहाँ पे कैश और सेल दो एस्पेक्ट हो गए। तो ये होती है हमारी डबल एंट्री बुक कीपिंग। वहीं अगर एक ही एंट्री पोस्ट की जा रही है तो हमारी सिंगल एंट्री बुक कीपिंग होती है। अगला क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग है, what type of accounting is more suitable for large businesses? कौन सी अकाउंटिंग जो है ज्यादा सुटेबल होती है लार्ज बिजनेस के लिए? हमेशा ही वो होती है डबल एंट्री बुक कीपिंग। क्यों? क्योंकि हमने जैसे बात करी ये दो एस्पेक्ट दिखाती है एक सिंगल ट्रांजैक्शन के, तो ये ज्यादा डिटेल्ड होती है। और जब हम बात करते हैं एक लार्ज बिजनेस की तो डिटेलिंग काफी इंपॉर्टेंट है, उससे ज्यादा अंडरस्टैंडिंग ली जा सकती है। तो हमेशा ही डबल एंट्री बुक कीपिंग ज्यादा बेटर है लार्ज बिजनेसेस के लिए। बढ़ते हुए फ्रेंड्स वीडियो में बात करेंगे what is goodwill. Goodwill क्या है? गुडविल होती है फ्रेंड्स हमारी, मान लीजिए एक कंपनी है और एक उसकी कंपटीटर कंपनी है। अब जिस कंपनी की हम बात करें उसकी अच्छी गुडविल है, हम इसको कह सकते हैं मार्केट में रेपुटेशन विच इज गुडविल. अब उसकी रेपुटेशन अच्छी है, बाकी सारी चीजें सेम है, फिर भी वो कंपनी कंपटीटर से ज्यादा अच्छा सेल कर पा रही है और ज्यादा प्रॉफिट कमा पा रही है। क्यों? क्योंकि उसकी रेपुटेशन अच्छी है, लोगों के माइंडसेट में उसकी इमेज अच्छी है, उसकी गुडविल अच्छी है, हम कहेंगे, इसीलिए हम कहते हैं गुडविल, मतलब उसकी जो रेपुटेशन है वो अच्छी है, लोग मानते हैं कि वो अच्छी कंपनी है, अच्छे प्रोडक्ट्स बना रही है, लोगों का उस पर विश्वास अच्छा है, हम कह सकते हैं उसकी मार्केट वैल्यू अच्छी है, इसे हम कहते हैं गुडविल। अगला है friends what is outstanding rent. देखिए रेंट तो हमें पता है कि रेंट क्या होता है, लेकिन कई बार पूछ लिया जाता है आउटस्टैंडिंग रेंट, आउटस्टैंडिंग रेंट क्या है?
देखिए, मान लीजिए रेंट देना था जनवरी महीने का, वो नहीं दिया गया, अब फरवरी महीने में भी रेंट नहीं दिया गया, तो मार्च के महीने में देखा जाएगा आउटस्टैंडिंग रेंट कितना है। आउटस्टैंडिंग मतलब बचा हुआ कि पिछले महीने का पेंडिंग। तो यहाँ पे हमने देखा जनवरी और फरवरी का रेंट पेंडिंग है, तो ये हो जाता है हमारा आउटस्टैंडिंग रेंट। बात करते हैं फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की, what are prepaid expenses. अब मान लीजिए एक कंपनी है, वो मार्केटिंग कराना चाहती है अपने प्रोडक्ट्स की जो वो बना रही है, वो पांच साल के लिए एडवर्टाइजमेंट का एक्सपेंस भर देती है, तो इसे हम कहेंगे प्रीपेड एक्सपेंसेस। ध्यान से देखिए, एक टाइम में पांच साल के लिए खर्चे को, एक एक्सपेंस को पे किया गया है, एडवर्टाइजिंग एक्सपेंस यहाँ पे था। तो ऐसे ही इस केस में हम कहते हैं प्रीपेड एक्सपेंस, मतलब कोई एक्सपेंस को टाइम, जब उसका यूजफुल टाइम होगा उससे पहले ही उसके पैसे दे दिए गए हैं, उसकी पेमेंट कर दी गई है, तो ऐसा एक्सपेंस होता है हमारा प्रीपेड एक्सपेंस, मतलब पहले से ही जो पे है अगले साल का एक्सपेंस भी पहले ही पे किया जा चुका है, तो ये होता है हमारा प्रीपेड एक्सपेंस। अगला क्वेश्चन है friends, what is the difference between accounting and auditing. देखिए, अकाउंटिंग में जैसे हमने बात करी थी कि फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड किया जाता है, वहीं ऑडिटिंग में क्या किया जाता है, वो जो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड की गई है उनकी एक्यूरेसी को चेक किया जाएगा कि क्या वो ठीक तरीके से ठीक तरीके से रिकॉर्ड की गई है या नहीं, कोई उनमें एरर तो नहीं है, चाहे वो कोई भी एरर हो। जैसे हमने बात करी थी error of omission, principal and commission, तो काफी सारी चीजें ऑडिटिंग चेक करती है, जिसमें हमने दो तीन की यहाँ पे बात की है। वही अकाउंटिंग में क्लासीफाई, रिकॉर्डिंग किया जाता है, समराइजिंग की जाती है। ऑडिटिंग में अगर हम सिंपलेस्ट वर्ड में बात करें तो उसको चेक किया जाता है कि वो सही रिकॉर्ड हुई है या नहीं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स इसी के साथ, what are accounting concepts. देखिए, अकाउंटिंग कंसेप्ट्स हम कह सकते हैं कुछ कंडीशंस इसको हम मान सकते हैं जिसके थ्रू अकाउंटिंग करनी है, मतलब अकाउंटिंग को भी एक लिमिटेशंस के थ्रू करना होता है, उसे ही हम अकाउंटिंग कंसेप्ट्स कह सकते हैं कि कुछ एक कंडीशन है कि इस इस तरीके से आप अकाउंटिंग कर सकते हैं, इस इस तरीके से हम कहेंगे बिजनेस की अकाउंटिंग हो सकती है, उसे हम कहते हैं अकाउंटिंग कंसेप्ट्स। अगला है friends, what is consistency accounting concept. देखिए फ्रेंड्स, ये अकाउंटिंग कंसेप्ट्स काफी बार पूछे जाते हैं इंटरव्यू में। कंसिस्टेंसी अकाउंटिंग कंसेप्ट होता है कि मान लीजिए एक बिजनेस है, वो अकाउंटिंग करने का कोई तरीका अडॉप्ट करता है, कुछ तरीके होते हैं अकाउंटिंग करने के, उसमें से कोई वो एक पिक कर लेता है, अब वो अकाउंटिंग करने शुरू करता है, तो उसको कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा उस स्पेसिफिक मेथड से। ऐसा नहीं है दो महीने बाद वो मेथड चेंज कर दे, जब वो पिक कर रहा है तो उस तरीके से उसको कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा, उसको उसी तरीके से अकाउंटिंग करनी पड़ेगी, थोड़े थोड़े टाइम इंटरवल में वो मेथड को चेंज नहीं कर सकता। तो ये होता है कंसिस्टेंसी अकाउंटिंग कंसेप्ट। बढ़ते हैं फ्रेंड्स वीडियो में आगे, what is money measurement concept.
देखिए, मनी मेजर कंसेप्ट ये कहता है कि कोई भी ऐसा इवेंट रिकॉर्ड किया जाएगा अकाउंटिंग में जिसको हम मनी में मेजर कर सकते हैं। जैसे हमने वीडियो के शुरू में ही बात करी थी what is accounting, कि फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन वो रिकॉर्ड होगी जिसको मनी में मेजर किया जा सकता है। ह्यूमन बिहेवियर है, इस तरीके की चीजें रिकॉर्ड अकाउंटिंग में नहीं की जा सकती। कोई भी ऐसी ट्रांजैक्शन जिसको मनी में मेजर किया जा सकता है, सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ वही अकाउंटिंग में रिकॉर्ड की जाएगी। मनी मेजरमेंट कंसेप्ट ये कहता है। बात करते हैं अगले कंसेप्ट की, what is full disclosure concept. देखिए, फुल डिस्क्लोजर अकाउंटिंग कंसेप्ट जो है वो ये कहता है कि कोई भी इंफॉर्मेशन है उसको हाफ डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा, आधा अधूरा इंफॉर्मेशन को नहीं छोड़ा जाएगा, फुल डिस्क्लोजर किया जाएगा। इससे काफी बेनिफिट होता है कंपनी के जो शेयर होल्डर हैं, ताकि वो कंपनी की पोजीशन को अच्छे से देख सके। मिसलीडिंग कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं हो सकती। ऐसा नहीं है कोई इन्फॉर्मेशन को थोड़ा सा हाइड कर दिया, पूरा डिस्क्लोज नहीं किया तो वो मिसलीडिंग हो गई। तो ये कंसेप्ट बताता है कि फुल डिस्क्लोजर होना बहुत ही जरूरी है अकाउंटिंग में। अगला है friends, what is materiality concept. देखिए, ये कंसेप्ट ये कहता है कि जो चीजें ज्यादा मटेरियल नहीं है, फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें कैश की, कंपनी की सेल है 10 करोड़, वहां पे 100 रुपए की सेल का डेटा नहीं मिल रहा कि ये सेल का डाटा कब था, कब आई थी, कब ये सेल हुई थी, हम कह सकते हैं, तो उसके बेसिस पे ज्यादा वरी नहीं किया जाएगा, उस पर ज्यादा टाइम स्पेंड नहीं किया जाएगा, क्योंकि काफी करोड़ों में कंपनी की सेल है और 100 रुपए के लिए कंपनी टाइम वेस्ट करती है, तो ये अच्छी बात नहीं है, कंपनी का टाइम वेस्ट होता है। वही अगर हम बात करें, मान लीजिए कोई मशीनरी है, उसके 2-3 नट बोल्ट खो गए हैं, अब कंपनी वो खरीदती है, 10 करोड़ की कंपनी की सेल है, 50 रुपए के नट बोल्ट आ जाते हैं। अब देखा जाए कोई भी एसेट है उस पर डेप्रिसिएशन लगता है over the period of time, लेकिन ये 50 रुपए की चीज है, कंपनी के लिए इतना मटेरियल नहीं है क्योंकि काफी बड़ी स्केल पे कंपनी सेल कर पा रही है। तो ये 50 रुपए को एक ही टाइम में जब परचेज किए गए हैं उसी में डाल दिया जाएगा, उसी अकाउंटिंग पीरियड में इस पर डेप्रिशिएट करके इसको लंबा नहीं खींचा जाएगा। तो ऐसी चीजें जो मटेरियल नहीं है, बहुत ही कम है, जो कंपनी के लिए इतनी वैल्यू नहीं रखते, तो ये कंसेप्ट कहता है कि उनको हम उसी टाइम पीरियड में ले सकते हैं, या जैसे 20 30 50 100 रुपए का जो डिफरेंस है उस पर वरी नहीं करते, अगर कंपनी काफी बड़ी स्केल पे है तो, जो उसके लिए मटेरियल नहीं है। चलते हैं फ्रेंड्स वीडियो में आगे। अगला क्वेश्चन है friends, what is historical cost concept. देखिए, हिस्टोरिकल कॉस्ट कंसेप्ट ये कहता है कि कोई एसेट कंपनी खरीदती है तो वो उसको हिस्टोरिकल कॉस्ट पे रिकॉर्ड कर सकती है, जिस कॉस्ट पे उसने उस एसेट को खरीदा था बेसिकली वही हिस्टोरिकल कॉस्ट हो जाती है। ऐसा नहीं है कि बार बार कंपनी को सर्च करना पड़े कि मार्केट में क्या वैल्यू है, बार बार उस पर रिकॉर्ड करना पड़े। जब जिस रेट पे उसको खरीदा था कंपनी ने, उस प्राइस पे ही कंपनी उसको रिकॉर्ड कर सकती है। इससे अकाउंटिंग करना काफी ईजियर हो जाता है और कंपनी को पता होता है कि ये एसेट उसने स्पेसिफिकली कब खरीदी थी, किस कॉस्ट पे खरीदी थी। इसे हम कहते हैं हिस्टोरिकल कॉस्ट कंसेप्ट। अगला है friends, what is going concern concept.
देखिए, गोइंग कंसर्न कंसेप्ट ये कहता है कि जब बिजनेसमैन बिजनेस को शुरू करता है तो वो सोचता है कि बिजनेस एक फोर्सेबल फ्यूचर तक चलता जाएगा, ये चलता ही जाएगा, रुकेगा नहीं। इस कंसेप्ट को हम कहते हैं गोइंग कंसर्न कंसेप्ट। ये इसमें ये देखता है जो बिजनेसमैन, वो ये मानता है कि बिजनेस काफी लंबे समय तक चलेगा, चलता ही जाएगा, रुकेगा नहीं। ऐसा नहीं वो सोचता है कि एक साल बाद उसने बिजनेस चला के बंद कर देना है। तो ये कंसेप्ट हमें बताता है गोइंग कंसर्न कंसेप्ट। अगला है friends, what are preference and equity shares. देखिए, दोनों ही अलग-अलग तरह के शेयर्स हैं। इक्विटी शेयर होल्डर होता है कि कंपनी के पास मीटिंग हो रही है तो इक्विटी शेयर होल्डर को राइट है। वहीं प्रेफरेंस शेयर होल्डर मीटिंग में नहीं बैठ सकते, लेकिन उनको जब डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट होता है, डिविडेंड क्या है स्पेसिफिकली हम बात करेंगे लास्ट क्वेश्चन की इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, हमने देखा कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर जो है उनको पहले प्रायोरिटी दी जाती है जब डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट होता है, वहीं अगर बच जाता है तो इक्विटी शेयर्स को मिलता है। लेकिन इक्विटी शेयर्स होल्डर में ये राइट होता है कि वो कंपनी की मीटिंग्स वगैरह को अटेंड कर सकते हैं। रिस्क अगर हम बात करें तो प्रेफरेंस में कम है, एक फिक्स्ड डिविडेंड उनको मिलता है, लेकिन इक्विटी को कभी नहीं भी मिलता, कभी मिल भी सकता है, और प्रायोरिटी जो है प्रेफरेंस को दी जाती है। बात करते हैं फ्रेंड्स लास्ट क्वेश्चन की इस वीडियो की, व्हाट इज डिविडेंड. डिविडेंड क्या है? देखिए, जैसे डेबेंचर पे कंपनी इंटरेस्ट पे करती है, ध्यान से सुनिए, जैसे डेबेंचर पे कंपनी इंटरेस्ट पे करती है वैसे ही शेयर्स जब कंपनी इशू करती है शेयर होल्डर को कंपनी डिविडेंड देती है। ध्यान से समझिए, ये हमेशा ही डिविडेंड दिया जाता है market value of the shares पर। एक शेयर है उसकी मार्केट वैल्यू है एक सौ बीस रुपए, तो एक सौ बीस रुपए पे कंपनी डिविडेंड प्रोवाइड करेगी, कुछ परसेंट वो हो सकता है। तो जो डिविडेंड है वो मार्केट वैल्यू पे मिलता है शेयर्स पर, वहीं डिबेंचर पर इंटरेस्ट मिलता है। तो यहाँ से हमें समझ आया कि डिविडेंड क्या है। तो फ्रेंड्स, ये थी वीडियो आज की accounting interview questions and answers के ऊपर। 30 क्वेश्चंस हमने लिए। आपको ये वीडियो कैसी लगी डेफिनेटली हमें कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this video. Thank you so much for your time friends.